घाटंपूर के साड में ट्रेक्टर ट्रॉली पलटने से 26 महला हुआ बच्चों की मौत हुई और घायलों को अस्पताल में भरते कराकर रुप्चार किया जा रहा है मुखमंत्य योगी आधितनाथ ने शहर आगर घायलों का हलचाल लिया घाटंपूर के साड में शाम हुए आजसे में 26 महलाएं और बच्चों की मौत पर चोग जताने के बाद मुखमंत्य योगी आधितनाथ कांपूर पहुँच गया है और सबसे पहले LLR हस्पिटल में घायलों का हलचाल लिया हैली पैट पर मुखमंत्री का हैली कॉप्टर पुलिस लाइन हैली पैट पर उत्रा और वहां विदान सबा अध्यच 37 महाना के साथ हैलेट अस्पिटल पहुंचे जहां घायलों का हलचाल लिया LLR अस्पितल में पत्रकारों से बारता में मुखमंत्री योगी आलितनाथ ने चकेरी में हुई दुर घटना में पांच लोगों की मौत पर भी दुख जताया उन्होंने कहा कि घायलों का इलाद तत्परता से किया जा रहा है सरकार ने ऐसी घटनाओ को रोकने के लिए समय समय पर कायकरम चलाए हैं उन्होंने राश्पति और प्रधान मंति समय सभी महत्पून लोगों की संवेदनाओं के बारे में भी बताया रिलीफ फंड में घिली मदद की जानकारी दी कहा अंतिम संसकार के प्रक्रिया पूरी होने के बाद प्यूरतों को मदद राशी दी जाएगी उन्होंने कहा कि सड़क सुरक्षा सरकार की प्रात्मिक्ता में है चिंता का विश्य है कि सड़क दुरघटना में कई जाने जाती हैं इसे देखते हुए परिवाहन विभाग जागरुपता लाने का कार करें। मुख्मांती के साथ डीजी पी, डीएस चौहान और प्रमुख सचीव ग्रे संजे प्रसादी मौजूर। इस प्रकार की गुटनाओं को भूखने के लिए, समय समय पर अनेक जागरुपता के कारें भी चलाएं हैं, कल्की दुपत घटना पर, देश के मानिय राज्ट्रपती जी ने, मानिय प्रतान मुख्मांती जी ने, बारतिय जन्ता पार्टी के राज्ट्रियत मुख्मांती ने, मानिय रक्सा मंत्री मानिय प्रहें मंत्री जी ने भी अपनी संबेदना प्रक्ति की है, मानिय प्रहान मंत्री जी ने, प्रहान मंत्री राहत उसे परिवारों, वो राहत बिले, बिल्टक परिवार के सबस्थ्यों, दोला कुने के अर्थिक सायता, और पहलों को दोला कुने के सायता रही है, वर राति सासद के उन से भी इतनी हिसायधा। उन सबीरा परिवारों को कुया है और अमक्रूंते क्ताने भी कुछना की है। अंते संस्कार की कारदाई सांपर्च होने ही है। मि सभीरा से समझे sure पर राफ एजनों को प्लाचरों की है। मैंने गल भी अपील की ते इससे पहले भी बिल की थी तो इस अड़क शुक्सा हमारे लिए प्रात्रिक्ता का विसखोना चाहिए बहुत बड़ी संथा में जनहानी होती है स्वब दुरगटनाओं के काई और यह हम सब की चिंता का विसखोना चाहिए मैंने अपील की है आज राता ही मैंने प्रेविवाग सड़क से जड़े वे अपने परिवान निगाँ से जड़े वे सभी अविकारियों को ला करके उनको बहुत समस्ट उप से कहा है कि सड़क सुरक्सा से समझने तेक प्रिहत जाक सुंता कि कारेप्रम को आगे बढ़ाने क्या उसकता है इसकोल कॉले जिस से लेकर के सभी स्टेक्टर्स के साथ इसके साथ जोड़ने के हो सकता है प्रात्मे प्रोग से प्रॉली डेकर या प्रॉक प्रॉब्योग जिस कारे के लिए है सवारी के टूनी में अगब नहीं करेंगे या तो हम लोग काफी बड़ी सिंख्या में जनहानी को प्रॉब सकते हैं इसके लावा भी जागरूपता के कारेक्टरम में इश्बूट कॉलेजिस से लेकर के अन्या महत्तुकूर संस्थानों को इसके साथ जोड़ने है और अंतर में भागे समन्वे से जागरूपता के बड़े कारेक्टरम को आगे बढ़ाने के लिए हमने कहा है और इस कारेक्टरम को हम बद्बूती के साथ आगे बढ़ाएंगे जन से भागे बाँ वहां पर सोक संतप्त परीजनों का संबल बांधने और उनके साथ इस पूरे कारेक्रम में उनका सहीओ करने के लिए वहां पर हैं कानपूर नगर से जड़ेवे हमारे जो मानिया जन परदिनी हैं मानिय द्धेक्ष जी के नित्रुत्व में मानिय सांसजी मानिय विदायक करन जो हमारे हैं इन सभी के साथ कम से ही यहां पर पीडितों की सेवा में यहां पर अपना योगदान दे रहे हैं दुखत घटनाज प्राता भी तीन वजे भी हुई चकेरी थाना छेतर में बिंद्यांचल धाम की और प्रस्तान कर रहे हैं सरदालों के एक दंपर पर ठ्रक ने पीछे से भोकर मारी थी इसमें भी पांच मौते हुई हैं और नौ लोग गंभी रुप से गहल हुए हैं जो नौ लोग गंभी रुप से गहल हुए हैं उनका उपचार भी यही पे मेडिकल कॉलेज में यहां पर हो रहा है मेडिकल कॉलेज की पुरी टीम उपचार में लगी है पुरी तत्करता के साथ उन्हें स्वास्ते की सुझभा प्लब्द करवा रही है जिन परिवार वालों ने अपने परिवार के सदस्यों को खोया है कानपूर से विशाल सायनिक रिपोर्ट जनकल्यान नीज कानपूर से विशाल से विशाल सायनिक रिपोर्ट जनकल्यान नीज़ को खोया है